हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो आज फिर से हाजिर हूँ आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स एंड tricks लेके जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं, जो आपके घर के कामों में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे और आप अपनी फैमिली के लिए भी टाइम निकाल पाएँगे और खुद के लिए भी। तो वीडियो पसंद आने पर आपको करना है लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए फटाफट से आज की अपनी पहली ट्रिक देखते हैं, जो कि है हमारे सीधे kitchen से। तो देखिए, यहाँ पर मैंने ली है करछी। इस तरह की करछी हमारे पास होती है, हम कोई पकौड़ी वगैरह बनाते हैं या पूड़ी वगैरह बनाते हैं तो इसका इस्तेमाल हम करते हैं। अब हम इसे यूज करेंगे चम्मच स्टैंड के रूप में। ये देखिए, यहाँ पर मैंने चम्मच लिए हैं और ये जो चम्मच है ना, हम इस तरह से इसके अंदर फंसा देंगे। ये देखिए, तो बहुत सारे चम्मच इसके अंदर आ जाते हैं, जितने भी आपको रखने हो। तो इस तरह से आपको सारे चम्मचों को ना फंसा देना है। तो ये छोटे छोटे जुगाड़ आप अगर इस्तेमाल करते हो तो ना आपका पैसा भी बचता है, समय भी बचता है। जो चीज़ें हमारे घर में इसी तरह से खराब रखी रहती हैं, जिन्हें हम यूज़ नहीं करते हैं, उनका हम यूज़ भी कर पाते हैं। ये देखिए कितने सारे चम्मच यहाँ मैंने आपको लगा के दिखा दिए और बहुत सारे अभी भी आप इसके अंदर लगा सकते हैं। तो इसको कहीं भी आप अपनी kitchen के अंदर टांग लीजिए, ये बहुत ही प्यारा सा एक आपका स्टैंड बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, मैं यहाँ पर आपको लगा कर भी दिखा रही हूँ। तो इसको ज़रूर से यूज़ कीजिएगा और इसके बाद मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि ये ट्रिक आपको कैसे लगी। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली ट्रिक की ओर। अगली ट्रिक भी है हमारी यहाँ पर kitchen से रिलेटेड। ये देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ी सी चाय की पत्ती डाली है पानी के अंदर और इसका हम बहुत ही बढ़िया से यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा इसको उबाल लेंगे। इसको उबालने के बाद आप क्या कीजिए, इस पानी को ठंडा कर दीजिए। ठंडा करने के बाद किसी बर्तन में निकाल लीजिए। तो इसको मैं उतार देती हूँ और थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेती हूँ। और इसका हम यूज़ करने वाले हैं अपने घर के जो भी कांच के बर्तन होते हैं उन्हें साफ करने के लिए। आप देखेंगे जब इसको आप यूज़ करेंगे तो आपके जो कांच के बर्तन हैं बहुत अच्छे से एकदम जगमगा जाएँगे। तो ये हल्का सा गुनगुना है और अब मैं क्या करूँगी, जो कांच के बर्तन हैं उन्हें इसके अंदर डाल दूँगी। कई बार क्या होता है ना, हमारे घर पे कांच के बर्तन होते हैं, वो यूज़ करते करते पीले पीले से हो जाते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं। तो उन्हें साफ करने के लिए ये ट्रिक सबसे बढ़िया है कि आप चाय की पत्ती लें और उसके पानी में इन्हें धो लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ अभी इसकी कैसी चमक है और जब मैं इन्हें साफ कर लूंगी तब इनकी चमक आप देखिएगा कितनी ज़्यादा होती है। तो ये देखिए, यहाँ पर फटाफट से हम इन्हें साफ कर लेते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से साफ कर लिया है। साफ करने के बाद आप इनकी चमक देख सकते हैं कितने अच्छे से ये चमचमा रहे हैं। तो इस ट्रिक का यूज जरूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले ट्रिक की ओर। अगले ट्रिक में देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिया है इस तरह की साड़ी। इस तरह की भारी भारी साड़ियां तो हम सभी के घर पे होती है और जब हम इसकी प्लेट वगैरह बनाते हैं तो आपने देखा होगा जो हमारी पिन होती है वो ना इसके अंदर अच्छे से नहीं जा पाती है।
ये देखिए, इस तरह से हम लेते हैं ना, प्लेट वगैरह बनाते हैं। तो आपको ना एक ट्रिक बता रही हूँ, अगर आपकी भी इस तरह की हैवी साड़ी है और उसमें पिन आराम से नहीं जाती है, क्योंकि देखिए ज़रूर नहीं है हम पिन जो लेके आते हैं उसकी जो नोक है बहुत ही ज़्यादा तेज हो, तो इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। अभी देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिया है सिलवट्टे का बट्टा। इस तरह के सिलवट्टे का बट्टा हमारे पास होता है, या फिर आप नेल कटर भी ले सकते हैं। तो नेल कटर में जहाँ से हम अपने नेल्स को सेप देते हैं वो एरिया भी आप यूज कर सकते हो। और अच्छे से आपको क्या करना है, इसको इस तरह से घिसेंगे, घिसने के बाद इसकी नोक तेज हो जाएगी। और इसके बाद जब आप प्लेट वगैरह में इसको लगाओगे पिन को, तो बहुत ही आराम से जो पिन है आपकी प्लेट में फंस जाएगी और आपका जो वर्क वगैरह है ना वो भी खराब नहीं होगा। तो ये जो ट्रिक है ना मेरे बहुत ही ज्यादा काम आती है। आपको कैसी लगी फिलहाल कमेंट में जरूर बताइएगा, और इससे अच्छी भी कोई ट्रिक है तो जरूर से शेयर कीजिएगा। और अच्छे लगते हैं टिप्स एंड tricks तो लाइक शेयर करना तो इसे बनता है। कई बार जो तेल होता है हम ये नहीं समझ पाते ये कितना ज्यादा गर्म है, तो इसके लिए एक छोटा सा मैं ट्रिक बता रही हूँ। अगर आपको ना कोई भी चीज़ फ्राई करनी है और पता करना है कि हमारा तेल कितना ज़्यादा गर्म हो गया है, क्योंकि अगर हम कम तेल में ही कोई चीज़ पूड़ी है या पकौड़ी है डाल देते हैं तो वो क्या होता है ना, वो सारा का तेल अपने अंदर ना एब्जॉर्ब कर लेता है, बहुत ही ज़्यादा ऑयली ऑयली हो जाता है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको कोई भी लकड़ी की करछी वगैरह या बेलन ले लीजिए या टूथपिक ले लीजिए, इस तरह से आप रखेंगे ना और उसमें बबल्स अगर बनना शुरू हो गए तो आप समझ जाइए कि तेल जो है ना हमारा अच्छा खासा गर्म हो गया है और कोई भी चीज फ्राई करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ली है मशीन। मशीन जो होती है ना ऐसी चीज होती है जिससे हम फटे पुराने कपड़े सिलते हैं, बहुत सारे यूज में ये आती है। लेकिन हम अगर क्या होता है ना कभी-कभी इसकी देखरेख नहीं करते हैं तो इसकी चमक जो है ये खो देती है। तो समय समय पे इसकी सफाई होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसमें तेल वगैरह डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप भी अपनी मशीन को सालों साल चलता हुआ देखना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ली है रोटी। रोटी आप यहाँ पर बासी हमारी रोटी बच जाती है वो ले सकते हैं। आपको ना थोड़ा सा सुनने में अजीब लगेगा लेकिन इससे बहुत ही बढ़िया तरह से हम क्लीनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा ले लेना है और इसके ऊपर कोई भी पेस्ट लगा लेना है, जो भी पेस्ट का आप यूज करते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लगा लिया। लगाने के बाद आप क्या कीजिए, कोई भी स्क्रबर वगैरह ले लीजिए और उस पर इस रोटी के टुकड़े को और इस कोलगेट को आपको रख देना है और बढ़िया से हम क्या करेंगे, ये जो मशीन है ना इसको मसल देंगे। इससे आप देखेंगे जितनी भी मिट्टी वगैरह है, धूल वगैरह है जो आ जाती है, जिससे हमारी जो मशीन है बहुत ही ज़्यादा गंदी हो जाती है, तो वो बहुत ही बढ़िया से क्लीन हो जाती है। कोलगेट अच्छे से क्लीनिंग करता है और जितना भी रोटी का टुकड़ा है, जितनी भी गंदगी वगैरह है वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। इसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी सूती कपड़ा ले लीजिए, बढ़िया से इसको मसल कर साफ कर दीजिए। आप देखेंगे आपकी जो मशीन है एकदम जगमगा जाएगी, चमचमा जाएगी।
तो इसको मैंने अच्छे से साफ कर लिया है और बढ़ते हैं अपने अगले टिप की ओर। यहाँ पर देखिए कभी-कभी क्या होता है, हम नील पेंट लगा लेते हैं और हमारे पास ना नेल रिमूवर नहीं होता है, तो किस तरह से हम इसको छुड़ाएं, उसके लिए एक छोटा सा ट्रिक जिससे आप अपने नेल पेंट को बहुत ही अच्छे से रिमूव कर सकते हो। देखिए क्या होता है ना, हमारे घर पे परफ्यूम वगैरह तो होते ही हैं, तो आप जब इस तरह से परफ्यूम को अपने नेल्स के ऊपर लगाएंगे तो आप देखेंगे बहुत ही आराम से जितना भी आपका नेल पेंट है ना वो रिमूव हो जाएगा। ये देखिए मैं आपके सामने ही कर रही हूँ, कितने अच्छे से हमारा जो नेल पेंट है वो रिमूव होता चला जा रहा है। तो ये देखिए इसी तरह से हम जितने भी नेल्स हैं उनको साफ कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। कभी-कभी क्या होता है, एक्सपायर हो जाते हैं हमारे जितने भी परफ्यूम वगैरह हैं, तो उन्हें फेंकने की जगह आप इस तरह से उन्हें यूज कर सकते हैं, या फिर इस तरह से देखिए कॉटन में लगा लीजिए और इसके बाद जब आप छुड़ाएंगे तब भी बहुत आसानी से छूट जाएगा। इससे हमारे दो फायदे होंगे, अगर एक्सपायर हमारा परफ्यूम हो गया है तो वो भी यूज हो जाएगा, साथ ही हमारा जो नेल पेंट है वो भी छूट जाएगा। तो ये देखिए आप लोग, इसको मैंने अच्छे से छुड़ा दिया है और बढ़िया से यहाँ पर छूट चुका है। तो ये वाला ट्रिक आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो ये देखिए बढ़िया से ये साफ हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ ऐसे छोटे-छोटे tips जिन्हें अपनाकर आपको ढेर सारी बचत होगी बिना एक रुपया खर्च किए। तो इन्हें जरूर से फॉलो कीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप भी कुछ अच्छे अच्छे tips एंड tricks जानते हैं और मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मुझे जरूर से बताइएगा, मैं और लोगों तक भी उसे पहुंचाऊंगी। तो आज की अपनी वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए आपके अपने चैनल से। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.